तो कांग्रेस की स्थापना से पूर्व भी कुछ राजनीतिक संस्थाओं की स्थापना हुई थी भारत में। बहुत सारी संस्थाएँ ऐसी हैं जिनका उल्लेख हम शायद इतिहास में नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उनके संबंध में ज़्यादा चर्चा नहीं की जाती है, उतनी महत्वपूर्ण नहीं मानी जाती हैं। लेकिन फिर भी एक भूमिका बांधने के लिए कांग्रेस से पहले कौन-कौन सी संस्थाएँ भारत में थी, उन पर दृष्टिकोण रखना थोड़ा सा ज़रूरी है, ठीक है। 1836 में बंग भाषा प्रकाशिका सभा, अब नाम से आप लोग समझ सकते हैं कि बंग भाषा यानी कि बंगाली भाषा की बात कर रहे हैं, तो डेफिनेटली ये बंगाल क्षेत्र में ही स्थापित हुई होगी या वहीं पर ये बनाई गई होगी। तो राजा राममोहन रॉय, जिन्होंने कल पढ़ाया था आप लोगों को मैंने कि ब्रह्म समाज की स्थापना की थी और काफी उनका ये ब्रह्म समाज जो था वो प्रचलित हुआ था, या ब्रह्म सभा कहें, और आगे भी उसके कई रूप आपको देखने को मिले। तो उन्हीं के समर्थकों ने इस सभा की स्थापना की। 1838 में जमींदारी एसोसिएशन लैंड, जिसके संस्थापक के रूप में द्वारिकानाथ टैगोर का नाम प्रसिद्ध है। तो नाम से आप लोग समझ सकते हैं कि इसका प्रमुख उद्देश्य क्या रहा होगा, जो भारतीय कृषि में अंग्रेजी शासन का हस्तक्षेप था या कहें कि ईस्ट इंडिया कंपनी का हस्तक्षेप था, उसके खिलाफ आवाज उठाने के लिए इस एसोसिएशन की या इस संस्था की स्थापना की गई थी और इस संस्थापक इसके थे द्वारिकानाथ टैगोर। आपको बस नाम याद रखना है कि किस व्यक्ति ने कौन सी संस्था की स्थापना की थी। अब आते हैं हम पूना सार्वजनिक सभा। तो पूना सार्वजनिक सभा एम जी रानाडे तथा जी वी जोशी द्वारा बनाई गई थी और ये इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि 1875 ईस्वी में ब्रिटिश संसद में इन्होंने जो हाउस ऑफ कॉमन होता है वहाँ पर भारत के प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व की मांग की थी। मतलब इनका ये कहना था कि आपके यहाँ पर जो भारत के संबंध में जितने भी कानून, नियम या विधि बनती हैं, उन सभी में हमारे भारतीयों का प्रतिनिधित्व होना आवश्यक है ताकि वो हमारी जो समस्याएँ हैं उनको उठा सके और हमारा जो ये जो समाज है उसमें कुछ सुधार के प्रयत्न कर सके। ठीक है, देखिए जैसे आप अगर उत्तराखंड में रहते हैं और उत्तराखंड का ही कोई एक सांसद जब संसद में जाकर के उत्तराखंड से संबंधित समस्याओं को रखता है, तभी तो संसद में उत्तराखंड संबंधित समस्याएँ पहुँच पाती है, है ना। तो इसके लिए आवश्यक है कि आपके क्षेत्र का एक प्रतिनिधि आवश्यक रूप से आपकी समस्याओं को वहाँ रख सके।
हालाँकि हमारे जो सांसद हैं वो इस योग्य नहीं है कि वो यहाँ की समस्याएँ रखें, और ना ही वो रखते हैं, ना ही वो उतना इंटरेस्ट लेते हैं, वरना तो हमारे इस प्रदेश का विकास भी हो रहा होता या हो चुका होता। ठीक है, लेकिन उद्देश्य तो यही रहता है क्षेत्र प्रतिनिधि का कि उसको वहाँ जाकर के किसी भी असेंबली में जाकर के, चाहे वो विधानसभा असेंबली हो चाहे आपकी वो लोकसभा हो, अपने क्षेत्र की समस्याओं को रखना चाहिए और उनमें यथासंभव जो समाधान हो सकते हैं उनकी प्राप्ति के प्रयास करने चाहिए। तो पूना सार्वजनिक सभा याद रखिएगा आप, एम जी रानाडे और जीवी जोशी इस सभा के संस्थापक के रूप में जाने जाते हैं। उद्देश्य क्या था इनका कि हाउस ऑफ कॉमन में के कॉमन में भारतीयों के प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व को स्वीकार किया जाए। 26 जुलाई 1876 इंडियन एसोसिएशन भारत संघ, तो 1876 में इंडियन एसोसिएशन भारत संघ की स्थापना हुई थी और ये बहुत महत्वपूर्ण बन जाता है क्योंकि इसमें एक नाम ऐसा है जो आगे भी आपको कई बार सुनने को मिलेगा और नाम है सुरेंद्र नाथ बनर्जी। ठीक है, सुरेंद्र नाथ बनर्जी जो हैं वो अठारह सौ उनसत्तर में सिविल सेवा की जो परीक्षा थी अंग्रेजों द्वारा कराई जाती थी और उसमें प्रयास किया जाता था कि सिर्फ अंग्रेजी जो व्यक्ति है उस वही उस परीक्षा को क्वालिफाई कर पाए और उसमें सफल हो पाए। तो उस परीक्षा में सफल होने के बाद भी इन्होंने उस नौकरी को छोड़ दिया था और भारत में जो सामाजिक कुरीतियां फैल रही थी या फिर जो अत्याचार अंग्रेजों द्वारा किए जा रहे थे उनके खिलाफ आवाज उठाने के लिए इंडियन एसोसिएशन या भारत संघ नाम से एक संस्था का की स्थापना की। इन्होंने बंगाली पत्रिका का भी संपादन किया। ठीक है, अठारह सौ इक्यावन में कलकत्ता ब्रिटिश संघ एसोसिएशन, जिसके संस्थापक के रूप में राजेंद्र लाल मिश्र, राधाकांत देव जो कि अध्यक्ष मानी जाती हैं एसोसिएशन की, हरिश्चंद्र मुखर्जी तथा देवेंद्र नाथ टैगोर आदि हैं। ठीक है, इन लोगों ने मिलकर के इस एसोसिएशन की स्थापना की थी, बट उतना ये महत्वपूर्ण नहीं माना जाता। देखिए, ब्रिटिश रूल आने के बाद जो संस्थाएं बनी हैं वो आगामी स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए अति महत्वपूर्ण मानी जाती हैं और उनके जो क्रांति का, क्योंकि आप देखिए ना, सत्रह अठारह सौ सत्तावन तक जो सोच थी स्वतंत्रता को लेकर के वो कुछ अलग थी, उसके बाद कुछ अलग ही हो गई थी। क्योंकि जब इतने व्यापक रूप से उठे इस आंदोलन को अंग्रेजों ने आसानी से दबा दिया, तो वहां से कई सारे लूप होल, कई सारी कमियां भारत के अन्य जो क्षेत्रों में उजागर हुई और उन्होंने ये जान लिया कि स्वतंत्रता प्राप्त करना इतना आसान नहीं हो पाएगा, हमें कई सारे प्रयास करने होंगे और कई सारे तरीकों से स्वतंत्रता प्राप्त करने का प्रयास करना होगा। सिर्फ़ हिंसात्मक तरीके से हम स्वतंत्रता प्राप्त नहीं कर सकते, वो परिणाम अभी देख लिया है हमने, ये इनका मानना था। तो 1877 कलकत्ता में सेंटर मोमडन नेशनल एसोसिएशन, ये एक मुस्लिम संस्था थी जिसके संस्थापक सैयद अमीर अली और इंडिया सोसाइटी जो कि 1843 में स्थापित की गई, उसके जॉर्ज थॉमसन थे।